नमस्कार दोस्तों, SK House Plans में आप सभी का स्वागत है। आज हमने आप सभी के लिए 30 फीट बाई 40 फीट का house plan design किया है। इसमें वन साइड रोड और थ्री साइड अदर प्रॉपर्टीज़ है। दोस्तों, आप सभी को ये हमारा बनाया हुआ house plan पसंद आएगा। आप सभी वीडियो लाइक करें, अपने दोस्तों फैमिली के साथ शेयर करें और जो मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं चैनल सब्सक्राइब करें, तब बेल आइकन का बटन दबाएँ, जिससे मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। दोस्तों, अगर आप भी अपने मकान का नक्शा बनवाना चाहते हैं तो आप हमारे स्क्रीन पर दिए नंबर पर व्हाट्सअप कर सकते हैं। आपकी रिक्वायरमेंट के अनुसार टू डी प्लान की पीडीएफ आपको मिलेगी, जिसका चार्ज आप व्हाट्सअप पर मालूम कर सकते हैं। आइए प्लान देखते हैं। ये हमने ग्राउंड फ्लोर प्लान तैयार किया है। ये रोड साइड है, इसमें वन साइड रोड और थ्री साइड अदर प्रॉपर्टीज़ है। और इसका हमने इस तरह से डिज़ाइन किया है कि वेंटिलेशन हर एक रूम में अच्छा रहे। तो आइए अब देखते हैं। ये इधर प्लॉट का साइज़ थर्टी फीट वाइड है और दूसरी साइड फोर्टी फीट है। यहाँ पर हमने मेन गेट डिज़ाइन किया है। Main gate nine feet wide है और ये पोर्ट को के लिए स्पेस दिया है हमने। ये nine feet wide eleven feet six inch. यहाँ पर हमारी गाड़ी पार्क हो जाएगी। और यहाँ से हमने फर्स्ट फ्लोर पर जाने के लिए ये स्टेयर केस डिज़ाइन किया है। ऊपर का पोर्शन अगर हम रेंट पर्पज़ से देना चाहें तो किराएदार यहीं बाहर से ही आ जा सकता है, ग्राउंड फ्लोर वालों को कोई परेशानी नहीं होगी। इधर हमने ये बरामदा डिज़ाइन किया है four feet six inch by seven feet का। इसमें फोर फीट सिक्स इंच ये साइड है और सेवन फीट ये साइड है। यहाँ से हम ये स्टेयर्स से होकर यहाँ पर बरामदे में आते हैं और यहाँ मेन एंट्रेंस से अंदर एंटर होते हैं। तो ये हमारा living hall and dining area रहेगा। और लिविंग हॉल का साइज है twenty feet six inch by ten feet. इसमें ट्वेंटी फीट सिक्स इंच ये साइड है और टेन फीट ये साइड है। लिविंग हॉल में ही हमने ये पूजा घर डिज़ाइन किया है। यहाँ ये फाइव फीट वाइड पूजा घर है और इसमें ये फोर फीट ये साइड है और यहाँ पर एक ये साइड में हमने कवर्ड भी डिज़ाइन की है। वेंटिलेशन के लिए हमने दोनों साइड में विंडो दी है। एक विंडो इस साइड है और दूसरी विंडो इधर स्टेयर केस की तरफ है। और यहाँ पर ये बेडरूम डिज़ाइन किया है। बेडरूम का साइज है thirteen feet by eight feet nine inch. इसमें थर्टीन फीट ये साइड है और एट फीट नाइन इंच ये साइड है। इधर हमने ये टू फीट वाइड स्पेस दिया है। यहाँ पर ये गैलरी दी है जिससे रूम के लिए वेंटिलेशन मिलता रहे। ये हमने इस तरह से, और इस साइड भी ये two feet wide open space दिया है, तो जिससे रूम वगैरह के लिए हमारा अच्छा वेंटिलेशन रहे। यहाँ से आते हैं हमने तो यहाँ पर हमने ये किचन डिज़ाइन किया है। किचन है nine feet by seven feet. इसमें नाइन फीट ये साइड है और सेवन फीट ये साइड है। और किचन के वेंटिलेशन के लिए इधर हमने ओपन एरिया की तरफ विंडो डिज़ाइन की है। इस साइड में हमने ये three feet wide gallery design की है और इधर से होकर ये किचन का सारा धुआं वगैरह इससे विंडो से बाहर निकल जाएगा, कोई स्मेल नहीं रहेगी।
यहाँ पर हमने एक और ये बेडरूम डिज़ाइन किया है, ये है टेन फीट थ्री इंच वही ट्वेल्व फीट थ्री इंच। इसमें टेन फीट थ्री इंच ये साइड है और ट्वेल्व फीट थ्री इंच ये साइड है। इस रूम के वेंटिलेशन के लिए हमने एक ही विंडो इधर डिज़ाइन की है ओपन एरिया की तरफ, और दूसरी विंडो एक इस साइड भी हमने विंडो डिज़ाइन की है। और यहाँ पर ये रूम में हमने कवर डिज़ाइन किया है। और यहाँ ये बाथरूम है, बाथरूम है four feet by six feet का। इसमें फोर फीट ये साइड है और सिक्स फीट ये साइड है और इसके वेंटिलेटर हमने इस साइड डिज़ाइन किया है। और इसी के बराबर में डब्ल्यू सी है, ये है three feet three inch by three feet, इसमें थ्री फीट थ्री इंच ये साइड है और थ्री फीट ये साइड है। इसका वेंटिलेटर इस साइड रहेगा। और यहाँ पर एक हमने डोर डिज़ाइन किया है जिससे हम इधर ओपन एरिया की तरफ जा सकें और इससे अगर हमें स्टेयर्स की तरफ भी जाना है तो इससे घूमकर गैलरी में जा सकते हैं। तो दोस्तों आप सभी को ये हमारा बनाया हुआ house plan पसंद आएगा। आप सभी अपने दोस्तों और फैमिली के साथ शेयर करें और आप सभी को वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।